नमस्कार, मैं देवेंद्र प्रसाद, प्रस्तुत हैं दोपहर समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहली बार मताधिकार का उपयोग करने वाले मतदाताओं से लोकसभा चुनाव में रिकॉर्ड संख्या में वोट डालने की अपील की है। आज आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने कहा कि जितनी अधिक संख्या में युवाओं की मतदान प्रक्रिया में भागीदारी होगी, देश के लिए परिणाम उतने ही लाभकारी होंगे। उन्होंने कहा कि उन्हें इस बात की अत्यंत प्रसन्नता है कि निर्वाचन आयोग ने मेरा पहला वोट देश के लिए अभियान शुरू किया है। इसके जरिए पहली बार वोट डालने वाले मतदाताओं से अधिक से अधिक संख्या में मतदान करने का अनुरोध किया जा रहा है। श्री मोदी ने कहा कि भारत को ऊर्जा और उत्साह से भरे अपने युवाओं पर गर्व है। उन्होंने कहा कि 18 वर्ष का होने पर इन युवाओं को 18वीं लोकसभा के लिए सदस्य चुनने का अवसर मिल रहा है। प्रधानमंत्री ने खेल, साहित्य, फिल्म उद्योग और सोशल मीडिया सहित देश के प्रभावशाली लोगों से इस अभियान में शामिल होने और पहली बार वोट डालने वाले युवाओं को प्रेरित करने का आग्रह किया है। प्रधानमंत्री ने वन्यजीव संरक्षण का विषय भी उठाया। उन्होंने कहा कि नए उद्यमी भी वन्यजीव संरक्षण और इको पर्यटन में नवाचारों पर काम कर रहे हैं। उत्तराखंड के रुड़की में रोटर प्री सेशन ग्रुप ने भारतीय वन्यजीव संस्थान के साथ मिलकर एक ऐसा ड्रोन विकसित किया है जिनसे केन नदी में घड़ियालों पर नजर रखने में मदद मिल रही है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने एम्स ऋषिकेश में नेशनल मेडिकोज ऑर्गेनाइजेशन के 43वें दो दिवसीय राष्ट्रीय अधिवेशन में प्रतिभाग किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने अधिवेशन में आए चिकित्सक एवं छात्रों का उत्तराखंड में स्वागत करते हुए कहा कि स्वामी विवेकानंद को अपना आदर्श मानने वाला ये संगठन निरंतर नर सेवा, नारायण सेवा के भाव से देश में अपनी स्वास्थ्य सेवाएँ प्रदान कर रहा है। देश के विभिन्न स्थानों पर चिकित्सकों और छात्रों द्वारा स्वास्थ्य से जुड़े विभिन्न विषयों पर चिंतन करना सराहनीय प्रयास है। इस प्रकार स्वास्थ्य सेवा से राष्ट्र सेवा और स्वास्थ्य सेवा ही राष्ट्र सेवा के सिद्धांत को अपनाकर संगठन द्वारा अंत्योदय की भावना से कार्य किया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कुशल नेतृत्व में भारत में स्वास्थ्य के क्षेत्र में पिछले 10 वर्षों में ऐतिहासिक कार्य हुए हैं। साथ ही स्वास्थ्य के विभिन्न क्षेत्रों में निरंतर सुधार जारी है। उन्होंने कहा कि केंद्र एवं राज्य सरकार स्वास्थ्य सेवा में अंत्योदय की सोच के साथ कार्य कर रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में सभी को निःशुल्क स्वास्थ्य सुरक्षा प्रदान करने के साथ ही कैशलेस उपचार देने की दिशा में अटल आयुष्मान योजना प्रभावी साबित हो रही है। अटल आयुष्मान योजना और आयुष्मान कार्ड की सहायता से 5 लाख से अधिक मरीजों ने समय पर अपना इलाज भी कराया है।
चमोली के जिला उद्योग केंद्र ने राजकीय प्रौद्योगिकी संस्थान गोपेश्वर में उत्तराखंड स्टार्टअप ग्रैंड चैलेंज 2023-24 के तहत स्टार्टअप बूट कैंप का आयोजन किया। इस मौके पर रुड़की इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के इंक्यूबेटर प्रभारी अमित रावत ने बताया कि उत्तराखंड उद्योग निदेशालय के माध्यम से नवाचार को प्रोत्साहन दिया जा रहा है। इसके तहत सभी जनपदों से नए विचारों को चयनित कर स्वरोजगार की नीति बनाई जा रही है। उन्होंने छात्र छात्राओं को स्टार्टअप की जानकारी दी। जिला उद्योग केंद्र महाप्रबंधक चंचल सिंह बोहरा ने बताया कि प्रदेश सरकार की स्टार्टअप नीति के तहत उत्पादन पर आधारित स्टार्टअप के लिए 50 लाख और सर्विस सेक्टर में 20 लाख का ऋण प्रदान किया जा रहा है। योजना में पैंसठ फीसदी ऋण अदायगी उद्यमी को करनी होगी, जबकि 35 प्रतिशत ऋण उद्यमी के खाते में योजना के तहत प्रदान किया जाएगा। कैंप में संस्थान की 21 टीमों ने प्रतिभाग किया, जिनमें से 11 टीमों को राज्य स्तर के लिए चयनित किया गया है। निर्वाचन आयोग ने लोकसभा चुनाव की तारीख और कार्यक्रम को लेकर व्हाट्सएप पर प्रसारित हो रहे फर्जी संदेश का भांडाफोड़ किया है। सोशल मीडिया की एक पोस्ट में आयोग ने कहा कि उसने अभी तक तारीख की घोषणा नहीं की है और ये संदेश फर्जी है। आयोग का कहना है कि चुनाव की तारीखों की घोषणा संवाददाता सम्मेलन के जरिए की जाएगी। आयोग की टीम अभी विभिन्न राज्यों की चुनावी तैयारियों का मूल्यांकन कर रही है। आशा है कि टीम मूल्यांकन का कार्य 13 मार्च तक समाप्त कर लेगी। इसी के साथ अभी तक के समाचार समाप्त हुए। दूरदर्शन समाचारों से जुड़े रहें। मिलते हैं फिर शाम साढ़े छह बजे के बुलेटिन में। नमस्कार।